Difference between artificial bruise and true bruise. जो True bruise होता है वह जनरली ट्रोमा के द्वारा बनता है या एक्सीडेंट, ट्रोमा, इनके द्वारा True bruise बनता है। जबकि जो Artificial bruise होता है वे पर्सन किसी को फंसाने के लिए या फिर खुद जैसे उसे इंजरी करी गई है उसके ऊपर दर्शाने के लिए करता है, तो वो यूज़ करता है अलग-अलग जूस को जो कि ब्रूस जैसे सिमिलर फीचर शो करते हैं। तो जैसे भी जूस यूज़ करता है मार्किंग नट के, मतलब सेमी कार्पस, एनाकार्डियम, कैलोट्रोपिस और प्लम्बेगो यूज़ करता है, इनके जूस को वो यूज़ करता है। आगे बात की जाए जो, उम, साइट की बात की जाए तो ये असेसेबल साइट पे बनाता है वो, जबकि ये True bruise कहीं भी मिल सकते हैं। आगे बात की जाए जो आ-, आगे कलर, तो इसका सेम एक ही कलर डार्क ब्राउन होता है, जबकि इसमें टिपिकल जो हमें कलर चेंज दिखते हैं ब्रूस के, कंट्यूशन के, वे दिखेंगे। शेप की बात की जाए तो यह इर्रेगुलर होता है, ये यूजुअली राउंड होता है, यूजुअली राउंड होता है, पर इससे अपन बोल सकते हैं कम, अ, मतलब इससे रेगुलर है, अ, अपने Artificial bruise से। मार्जिन की बात की जाए तो इसमें बिल्कुल वेल डिफाइंड मार्जिन है और बिल्कुल रेगुलर मार्जिन होती है, जबकि जो टिपिकल जो True bruise होते हैं उनकी इल डिफाइंड मार्जिन है, उनमें एक्स्ट्रावेजेशन ऑफ ब्लड होता है, ब्लड बाहर आता है वेसल से, और इर्रेगुलर मार्जिन होगी, अ, इल डिफाइंड मार्जिन होगी। रेडनेस और इन्फ्लामेशन सीधी सी बात है, अपने को Artificial wound के सराउंड दिखेगा, अ, अपने सराउंड मतलब उसके आसपास दिखेगा, जबकि इसमें जो रेडनेस इन्फ्लामेशन है वो वुंड के अंदर दिखेगा। आगे बात की जाए कंटेंट, क्योंकि यहाँ एक्स्ट्रावेजेशन ऑफ ब्लड हुआ है। आगे कंटेंट, इसमें एक्रीड सीरम होता है, जबकि इसमें ब्लड होता है जो कि ब्लड वेसल से बाहर होता है। ईचिंग जनरली ये इन्फ्लामेटरी सब्सटेंस होते हैं तो इसमें ईचिंग प्रेजेंट होती है, अ, जबकि इसमें ईचिंग एब्सेंट होती है। वेसाइकल फॉर्मेशन हमें Artificial bruise में वेसाइकल फॉर्मेशन दिखता है, तो may be found on the finger tip, या फिर वो ही फिंगर टिप को वो कहीं, अ, अदर पार्ट बॉडी पे अगर उसने टच करा तो वहाँ भी वेसाइकल फॉर्मेशन दिखेगा, जबकि True ब्रूजिंग जो होगी उसमें वेसाइकल फॉर्मेशन नहीं होता। केमिकल टेस्ट करेंगे इसमें तो इसमें अलग-अलग जो, अ, केमिकल है उनके प्रति पो-, पॉजिटिव आएगा, जबकि इसमें नेगेटिव होगा क्योंकि यहाँ केवल ब्लड है। तो ये हमने कंप्लीट करा Artificial bruise और True bruise. Thank you.